Balaghat जिले के आदिवासी बाहुल्य बेहर तहसील के अंतर्गत कई स्कूल भवन जर्जर हो चुके हैं। पच्चीस से तीस साल पुराने भवनों की छत बारिश के दिनों में टपक रही है। स्कूली बच्चे ऐसे माहौल में पढ़ाई करने को मजबूर हैं। स्कूल के हेडमास्टर राजकुमार सूर्यवंशी बताते हैं कि ये भवन उन्नीस सौ छियानवे का है, जिसकी वजह से जर्जर हो चुका है। छत टपक रही है, मेंटेनेंस की ज़रूरत है। पॉलीथीन लगाकर छत का टपकना बंद किया जाता है, लेकिन पानी रिसना बंद नहीं होता। भवन के जर्जर हालत की जानकारी संकुल प्रचार और बी आर सी को दे दी गई है। इस संबंध में हमने जनजातीय कार्य विभाग के सहायक आयुक्त चतुर्वेदी से चर्चा की तो उन्होंने सिर्फ इतना ही कहा कि संबंधित बी आर सी से जानकारी लेने के बाद ही कुछ बता पाएंगे।
राजकुमार सूर्यवंशी
सूर्यवंशी जी, यहीं पे कौन कौन सा स्कूल है ये?
जी। ये प्राथमिक शाला हरना टोला।
अच्छा, ये देखा जा रहा है कि काफ़ी कमरों में पानी रिस रहा है, क्या वजह है और कब से पर, परेशानी बनी है?
ये सब अब जर्जर हो गया है, काफ़ी पुरानी बिल्डिंग है, पंचानवे छियानवे की बिल्डिंग है। अब पूरा ये जर्जर ही हालत में है, तो दो तीन वर्ष हो गए इसको। अब इसकी शिकायत हम कर दिए हैं हमारे जे एस के में, संकुल में, बी आर सी को। पत्रकार लोग पहले आए थे तो उनके भी संज्ञान में ये बात दे दी है हमने।
तो ऐसी साहब को आपने अवगत नहीं कराया क्या? ऐसी को लेटर लिखा है आपने?
ए सी साहब को डायरेक्ट नहीं लिखे हमने। अब हमारा क्या है, हम अपने निचले स्तर से शुरू करते हैं ना।
हम्म,
हमारे जो भी प्रॉब्लम है तो हमारा जे एस के है, संकुल है, बी आर सी महोदय है, इन हाँ इनके माध्यम से वो जाता है उनके तक।
इन सबको अवगत करा दीजिए। अच्छा, ये बताइए, और मेंटेनेंस की राशि भी तो आती होगी, मेंटेनेंस भी करवाए कि नहीं करवाए आपने?
मेंटेनेंस की राशि पिछले सत्र में आई थी,
हम्म,
तो पन्नी वन्नी तो डाले हैं ऊपर, लेकिन फिर भी अब ऊपर से जर्जर है ना वो।
तो इस स्तर की नहीं आई क्या?
इस सत्र की आएगी वो।
आने को अभी वो तो जून माह में निकल जाती है ना राशि।
हाँ हाँ, पता नहीं है, वो प्रभारी सर बताएंगे इस संबंध में।
क्या नाम आपका?
राजकुमार सूर्यवंशी।